नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं RPS समाचार। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
बांगरमऊ उन्नाव शब-ए-बारात का पर्व अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। अकीदतमंदों ने घरों में मीठे पकवान बनाए और फतिमा फतिहा के बाद पकवान एक दूसरे को तकसीम किए गए। शाम होते ही लोग अपने अपने कब्रिस्तान पहुंचे और बुजुर्गों की कब्रों पर मोमबत्ती, अगरबत्ती लगाकर उनकी मगफिरत के लिए दुआ की। इसके बाद मस्जिदों में जाकर सारी रात इबादत की। इस्लाम धर्म को मानने वाले के लिए शब बारात फजीलत और इबादत की रात है। इस रात में मुसलमान अल्लाह से अपने गुनाहों से माफ़ी मांगते हैं। ऐसी मान्यता है कि शब बारात की रात सच्चे दिल से इबादत और तौबा करने पर अल्लाह गुनाहों को माफ़ कर देता है। इस्लामिक कैलेंडर के आठवें महीने शाबान की चौदहवीं तारीख को सूर्यास्त के बाद शब बारात शुरू हो जाती है। शब बारात अर्थात गुनाहों से तौबा करने की रात। एक सप्ताह पहले से लोग अपने अपने कब्रिस्तानों की साफ सफाई तथा पक्की कब्रों पर रंग रोगन करने में जुट गए थे। आज सोमवार सूर्यास्त के बाद मुसलमान अपने अपने कब्रिस्तानों में पहुंचे और अपने पूर्वजों तथा दूसरों की कब्रों पर फातिहा पढ़ी, अगरबत्ती जलाई और रोशनी की। लोगों ने अपनी क्षमता के अनुसार खैरात भी की। घरों में मीठे पकवान, विभिन्न प्रकार के हलवे बनाए गए और फातिहा के बाद एक दूसरे को तकसीम किए गए। रात में लोगों ने मस्जिद या घर में इकट्ठे होकर नमाज अदा की। कुरान पाक की तिलावत कर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी। भविष्य में कोई गलत काम न करने का वादा किया। ऐसी मान्यता है कि इस रात सच्चे दिल से तौबा करने और भविष्य में कोई गुनाह न करने का वादा करने पर अल्लाह गुनाहों को माफ़ कर देता है। इस रात हर शख्स की तकदीर भी लिखी जाती है। रिपोर्ट ज़मीर।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल RPS समाचार को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएं।